आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel law easy में। मैं Pankaj Wadhwani, advocate and law lecturer, आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के इस नए कानूनी टॉपिक पर। The topic name is citizenship, जिसे नागरिकता कहा जाता है, और ये अत्यंत महत्वपूर्ण है इसे समझना, क्योंकि अभी हाल ही में 2019 में सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट 2019 पर पूरे देश में बवाल हुआ था। तो अमेंडमेंट के पहले ये समझना ज़रूरी है कि नागरिकता होती क्या है। तो हम सभी लोग भारत के नागरिक हैं, इसीलिए हमें ज़्यादा इसकी दिक्कत नहीं होती है। लेकिन जो लोग माइग्रेंट हैं, जो विस्थापित हैं, जो एक देश से दूसरे देश आते हैं और नागरिकता लेते हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ी समस्या होती है। तो आइए समझते हैं नागरिकता क्या होती है। सबसे पहले नागरिकता, जिसे हम citizenship कहते हैं, citizenship is a important concept in the law as well as in political science subject. तो ये किस सब्जेक्ट का विषय है? It is not the subject of biology, it is not the subject of chemistry, physics, engineering. It is the concept of the law as well as political science, यानी राजनीति विज्ञान और कानून का यह महत्वपूर्ण विषय है। Citizenship is called the membership of the community. किसी देश की मेंबरशिप, किसी देश की सदस्यता यदि हो या समुदाय की सदस्यता आपको तभी प्राप्त होती है जब आप वहाँ के नागरिक बनते हैं। तो नागरिकता को हम ये कह सकते हैं कि किसी समुदाय की मेंबरशिप लेना, और तभी आपको नागरिक बनने के बाद ही आपको लीगल स्टेटस मिलता है। You will get the वैधानिक प्रास्थिति, यानी कानूनी स्थिति, मतलब आपके अधिकार और दायित्व सृजित होते हैं। Without citizenship you have no legal right, no duties. आपकी लीगल राइट्स और लीगल ड्यूटीज़ नहीं होती है। तो इस प्रकार citizenship एक पॉलिटिकल राइट यानी राजनीतिक अधिकार देने वाला एक महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट होता है। इसके बाद ही आप citizenship होती है तो ही आप वोट डाल सकते हैं, सरकार को चुनने में आप डेमोक्रेसी में भाग ले सकते हैं। इवन आपको पार्षद, विधायक और लोकसभा का टिकट भी तभी मिलेगा जब आप भारत के नागरिक होंगे, क्योंकि आपने देखा होगा सारी गवर्नमेंट पोस्ट में और जितने भी हमारे जो पद होते हैं, राष्ट्रपति का पद हो, प्रधानमंत्री का पद हो, हर पदों में लिखा हुआ है कि भारत का नागरिक होना जरूरी है। तो सारे अधिकार जो आपको प्राप्त होंगे वो नागरिकता के पश्चात ही प्राप्त होंगे। और हमारे संविधान में जितने भी प्रोटेक्शन है, संविधान जितने भी रिलीफ या प्रोटेक्शन देते हैं, दूसरे कानून जितने भी रिलीफ और प्रोटेक्शन देते हैं, अधिकतर वो सिटीजन्स इंजॉय करते हैं। तो किसी भी कंट्री, हर कंट्री अपने नागरिकों को स्पेशल प्रिविलेज देती है, स्पेशल अधिकार देती है, और वे अधिकार सिर्फ नागरिकों को ही प्राप्त होते हैं। जो कॉमन अधिकार हैं वो सबको मिलते हैं, लेकिन जो स्पेशल अधिकार हैं वो सिर्फ नागरिकों को प्राप्त होते हैं। अब नागरिकता से संबंधित हमारे देश में सबसे पहले संविधान को देखना पड़ेगा। हमारे भारत का जो संविधान है उसका पार्ट टू यानी भाग दो अनुच्छेद पाँच से लेकर अनुच्छेद ग्यारह तक जो है यह नागरिकता के विषय में प्रावधान बताता है। और इसमें एकमात्र parliament को अधिकृत किया गया है नागरिकता के संबंध में जो भी कानून बनाए जाएंगे वो संसद बनाएगी, विधानसभा को इसमें कोई पावर नहीं है। यानी केंद्र सरकार का इसमें मोनोपॉली है। किस वाले में? नागरिकता में केंद्र सरकार की मोनोपॉली है।
और इसीलिए parliament ने एक एक्ट बनाया था, द citizenship एक्ट 1955। हालांकि इस एक्ट में कई बार संशोधन हुए, 1986 में संशोधन हुआ, उन्नीस सौ बानवे में, 2003 में, 2005 में, 2015 में, और रिसेंट जो हमारा अभी जो संशोधन हुआ था सिटीजन सी ए ए, जिसको हम citizenship अमेंडमेंट एक्ट कहते हैं, 2019 में, जिसमें पूरे देश में बवाल भी मचा था। अब ये citizenship कैसे मिलती है, नागरिकता कैसे मिलती है? तो सबसे सिंपल नागरिकता मिलती है citizenship बाय बर्थ, यानी यदि आप भारत में जन्म लेते हैं, 26 जनवरी 1950 के बाद भारत में जन्म लेने वाले व्यक्ति को नागरिकता मिलेगी। लेकिन इसमें कुछ बातें हैं तो ध्यान रखना है, डिसेंट, citizenship बाय डेसेंट को याद रखना पड़ेगा, उद्भव से भी, अ, नागरिकता मिलती है। यदि 26 जनवरी 1950 से लेकर 10 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे के बीच आपका यदि जन्म भारत के बाहर हुआ है, लेकिन बॉर्न आउटसाइड इंडिया, यदि बाहर जन्म हुआ है लेकिन आपके पिता भारत की सदस्यता, भारत के नागरिक हैं, तो आपको भारत की नागरिकता बाय डिसेंट यानी बाय उद्भव मिलेगी। इसी प्रकार 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, अ, के बाद यदि आप आउटसाइड बर्थ होता है और उसमें आइदर पेरेंट्स, आपके कोई भी पेरेंट माता पिता यदि भारत के नागरिक हैं तो भी आपको नागरिकता मिलेगी। किंतु 3 दिसंबर 2004 के बाद यदि आपका भारत से बाहर जन्म होता है तो आप नागरिक नहीं माने जाएंगे। आपको एक साल के अंदर यहाँ पर आकर उद्भव के नाम पर एप्लीकेशन देनी पड़ेगी, तब जाके आप नागरिक बन पाएंगे। एक और होता है citizenship बाय रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन का मतलब होता है पंजीकरण से भी, एप्लीकेशन देकर भी, अ, धारा 5 में citizenship एक्ट के अंतर्गत एप्लीकेशन देकर भी नागरिकता ग्रहण की जा सकती है। और दूसरी है, अ, citizenship बाय नेचुरलाइजेशन। नेचुरलाइजेशन जो होती है ये फॉरेन, जो फॉरेनर्स हैं वो भी भारत के नागरिक बन सकते हैं, लेकिन उनको 12 साल की अवधि यदि उन्होंने भारत में शांतिप्रिय ढंग से उन्होंने बिताई है, then they, they, they are eligible to get the citizenship of India. And another last one is the acquisition of territory. यदि भारत में कोई भूभाग, भारत में कोई भूभाग यदि मिल जाता है, जैसे आपको पता है गोवा उन्नीस सौ बासठ में भारत में विलय हुआ था। उन्नीस सौ बासठ के पहले जो गोवा था वो पोर्तुगीज़ के अंडर में था, लेकिन जैसे ही गोवा भारत में विलय हुआ वैसे ही गोवा के रहने वाले जितने भी रेसिडेंट थे वो सब भारत के नागरिक हो गए। तो यानी कोई भी टेरिटरी, कोई भी क्षेत्र, भूभाग यदि भारत में विलय हो जाएगा तो वहाँ के जो लोग हैं वो भारत की नागरिकता को प्राप्त करेंगे। तो it is the process to get the citizenship. तो यह थी प्रक्रिया नागरिकता को प्राप्त करने की, या भारत के नागरिक कैसे बन सकते हैं। अब इसमें जो दो डिपार्टमेंट हैं केंद्र सरकार के, दो डिपार्टमेंट, एक होम मिनिस्ट्री जिसको हम गृह मंत्रालय कहते हैं और एक विदेश मंत्रालय, ये दो मंत्रालय जो हैं वो, अ, सिटीजनशिप्स को डील करते हैं। तो ये, अ, citizenship के बारे में एक आसान भाषा में हम लोगों ने समझा कि नागरिकता क्या होती है और नागरिकता कैसे प्राप्त की जा सकती है। Thank you for watching this, uh, channel. Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.